Hello and welcome to my channel, अपना इंशुरेंस वाला Hello friends, आज हम आपको बताएंगे कि सिर्फ 21 पॉलिसी से आप MDRT कैसे करें और आप सब पहले से ही जानते हैं कि इस बार MDRT 2022 के लिए 1 January 2021 से 31 December 2021 का time duration है और इसे बीच में 21 लाग का premium हमें collect करना है इसके लिए आपको क्या करना है, कैसे करना है, हम सब आपको ये बताएंगे इस वीडियो को last तक जरूर देखें क्योंकि last में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप ये target आसानी से achieve कर सकते हैं तो सबसे पहले वो कौन सा plan है, जो आपके लिए एक LIC agent के लिए और client दोनों के लिए अच्छा होगा तो friends, plan है जीवन उमंग, table number 945 तो friends, अब कैसे आपको sale करनी है, सबसे पहले आप अपने सारे contacts में एक message शेयर करिए जिस message में आपको लिखे भीजना होगा, बचाये सिर्फ 275 रुपे हर दिन 15 साल तक और पाएं जीवन भर हर साल 1 लाक रुपे और साथ में एक करोड से भी जादा की maturity आप इसे इंग्लिश में भेज सकते हैं, जैसे save rupees 275 per day for 15 years and get 1 lakh per year for whole life and get maturity more than 1 crore rupees उसके बाद friends, इस messages को आप अपने WhatsApp या Telegram पर भेजे, normal text भी आप message बना कर भेजे क्योंकि अभी भी कई लोग WhatsApp यूज नहीं करते हैं और कई बार जादा messages की current message skip भी हो जाते हैं, पर normal text message हर कोई ध्यान से पड़ता हैं क्योंकि ये बहुत ही कम आते हैं और जैसे ही आप के पास query आना शुरू होती है, तो आप उन्हें phone पर कभी कुछ न बताएं बलकि उनसे एक proper appointment लें appointment fix होने के बाद अपनी पूरी तयारी के साथ आप client के घर जाएं, आप client के बच्चों के लिए कुछ chocolates या client के लिए diary या pen लेके भी जा सकते हैं आप अपना पूरा plan प्रेजेंट करें और इस बात को अच्छे से समझाएं कि सिर्फ 15 लाग रुपे आपको जमा करने हैं 15 साल तक और मिलेंगे आपको एक करोड से भी ज्यादा तो फ्रेंट्स इस तरीके से आपको सिर्फ 21 पॉलिसी ही आपको 21 लाग से ज़्यादा का प्रीमियम दिला देगी आप collect कर लेंगे और बड़ी आसानी से आप MDRT क्वालिफाइ कर लेंगे और फ्रेंट्स लास्ट में मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि लास्ट में हम कुछ important टिप्स आपको easy closing के रिए बताएंगे तो पहला टिप है कि आप जब भी plan शो करें तो उसे daily saving के रूप में ही दिखाएं और दूसरा टिप है कि कोशिश करें अच्छी regular income वाले client को ही plan शो करें जैसे कोई government teacher है, government employees है, police officer है या shopkeeper है जाहिर सी बात है जो लोग एक दिन में 1000 या 1500 के अंदर कमाते होंगे वही आप से ये plan ले सकते हैं, वही इसे effort कर सकते हैं झाल कर दो सकते हैं